चेतावनी, कुआं ठंडा जल पीने के लिए बनाए जाते हैं। यदि कोई मंदमती कुएं में डूबकर आत्महत्या कर ले तो इसमें कुआं बनाने वाले का क्या दोष? हमारे द्वारा दिखाए जाने वाले सभी मंत्र, तंत्र, प्रयोग केवल लोक कल्याण के लिए हैं। यदि कोई दुष्ट बुद्धि हमारे द्वारा बताए गए उपयोगों का प्रयोग किसी का अनिष्ट करने के लिए करेगा तो इसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। सावधान, यदि इन मंत्रों से आपका कोई नुकसान हुआ तो उसके जिम्मेदार आप खुद होंगे। इसलिए प्रयोग करने से पहले किसी ज्ञानी, महात्मा या किसी
ॐ नमः शिवाय। क्योंकि आजकल मेरी तबीयत एक दो दिन से ठीक नहीं है तो मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा, उसके लिए मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहता हूँ। और मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करता हूँ कि जितनी अधिक से अधिक आप लोगों के लिए वीडियो मैं दे सकूँ, आप लोगों की सेवा कर सकूँ। जहाँ तक बात आती है सवालों की, तो मेरे बहुत से साधक और साध्वी एक ही सवाल पूछते हैं कि गुरुजी vashikaran नहीं हो पा रहा है, या आपके ये मंत्र हैं या ये काम करते भी हैं या नहीं करते, तो ऐसा क्यों हो रहा है कि हमसे ये क्यों नहीं हो पा रहा। तो मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि देखो, vashikaran तभी पॉसिबल हो पाएगा जब आपके पुनर्जन्म का खाता भरा होगा। आपने हमेशा देखा होगा जब आप किसी से करवाते हैं, किसी से भी करवाते हैं, जनरली हम जाते हैं किसी के पास और किसी के ऊपर करवाते हैं, तो होता ये है कि फिर वो जो व्यक्ति होता है, अगर कोई प्रॉब्लम आनी होती है तो उसके ऊपर आती है, वो अपने भाग्य पे ले लेता है सब कुछ। मान लीजिए आपके भाग्य में नहीं है तो आप नहीं कर पाएंगे, आपको किसी के पास जाना होगा, उससे ही करवाना होगा, तभी वो पॉसिबल हो पाएगा। या फिर आपको मेडिटेशन करनी होगी इतनी ज़्यादा कि आप अंदर से शांत हो जाएं। याद रखिएगा, जब समंदर में उथल-पुथल होती है तो आप उसमें चाहे एक पत्थर फेंकें या कुछ भी फेंकें, नहीं पता लगता। लेकिन जब एकदम शांत नदी में एक छोटी सी कंकर भी आप फेंकते हैं तो उसमें रिपल्स आ जाती हैं। आपको सबसे ज़्यादा जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है कि आपका मन शांत हो। आजकल हमारा जो संसार है या जिसमें हम रहते हैं, इसमें हर प्रकार से हमें तनाव मिलता है, हर चीज़ में तनाव है, चाहे वो मानसिक हो या शारीरिक हो। तो देखिए, हम शरीर का भोजन तो कर लेते हैं, लेकिन हम अपनी आत्मा को, हम अपने अंतर मन को भोजन नहीं देते। उसका भोजन होता है मेडिटेशन। और अगर हम मेडिटेशन करें तो बहुत कुछ बदल सकता है। मैं अपने 95% वीडियो में मैं यही कहता हूँ कि आप मेडिटेशन करिए, क्योंकि मेडिटेशन ना तो फ्यूचर में आपको ले जाता है ना पास्ट में। मेडिटेशन आपको सिर्फ प्रेजेंट में रखता है और मेडिटेशन करके ही आप वो हासिल कर सकते हैं जो आप हासिल करना चाहते हैं।
और इस वीडियो में मैं एक जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं मेरे साधक बार बार मुझे फ़ोन करके भी बता रहे हैं कि पढ़ाई से रिलेटेड, स्टडी से रिलेटेड कोई मैं आपको ऐसा totka या मंत्र बताऊं जिससे आपको फ़ायदा हो। तो देखिए, इसके लिए मैं आपको इसी वीडियो में बता देता हूं। अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं या कुछ याद करना चाहते हैं या स्टडी से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है तो आपको एक काम करना होगा। सबसे पहले तो आप जब पढ़ाई करते हैं तो अपने पास एक पानी का ग्लास ज़रूर रखें और उसको थोड़ा-थोड़ा पीते रहें। पढ़ाई के साथ पानी पियेंगे तो आपका कंसंट्रेशन ज़्यादा होगा और आपको याद करने में ज़्यादा मदद मिलेगी। आप इसे एक बार प्रैक्टिकल करके देखिए, आपको बहुत बड़ा रिजल्ट मिलेगा। और दूसरी बात ये कि आजकल आप सभी गेम्स खेलते होंगे, प्ले स्टेशन या ऐसी चीज़ें ज़रूर खेलते होंगे या आपको नॉलेज होगी इस चीज़ की। तो एक बात यहाँ पे ध्यान देने वाली ये है कि जो प्ले स्टेशन होते हैं या जो वीडियो गेम्स होते हैं, उनकी जो मिशन गेम्स की मैं बात कर रहा हूँ, इनकी जो म्यूज़िक होती है ये इस तरह से डिज़ाइन होती है कि अगर खाली आप म्यूज़िक के साथ आपको स्टडी करते हैं तो वो आपको और भी ज़्यादा याद करने में आपको मदद करेगी। अब आप पूछेंगे कैसे? देखो, इनकी म्यूज़िक को इस तरह डिज़ाइन किया गया होता है कि आपका कंसंट्रेशन बनेगा। गेम में कंसंट्रेशन इसकी म्यूज़िक के कारण ही बनता है। तो आपको अगर हो सके तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिए, आपको अत्यंत प्रभावशाली ये म्यूज़िक मिलेगी और इसमें रिज़ल्ट भी बहुत गज़ब के होंगे, क्योंकि ये ट्राई करके देखा गया है। और जो, जो गेम डेवलपर होते हैं या जो गेम बनाते हैं वो बहुत सोच समझ कर ही सारी चीज़ें बनाते हैं। और रही दूसरी बात, तो आप पानी ज़रूर पिए और ये चीज़ें ज़रूर करिए, स्टडी में आपको बहुत बहुत मदद मिलेगी और आपके एग्ज़ाम जो हैं वो क्लियर होंगे और मेरा आशीर्वाद आपके साथ है। और रही बात, अब हम बात करते हैं vashikaran की, तो देखिए उसके लिए जैसा मैंने आपको बताया कि आपको जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा मेडिटेशन करना है। अब मैं मेडिटेशन के लिए तो बोल देता हूँ, लेकिन लोगों को समझ में ही नहीं आता मेडिटेशन करना कैसे है, ये कौन सी बला का नाम है मेडिटेशन, या इसको कैसे किया जाता है। लोग मुझसे पूछते हैं मेडिटेशन कैसे करनी है, कैसे प्रॉपर होगा। तो देखिए, सबसे पहले इसके लिए आपको अपना दिमाग, अपने अंतर मन को शांत करना होगा। हमारा मन बहुत चंचल होता है, इसको जिसने शांत कर लिया उसने दुनिया में सब पा लिया। तो इसको शांत करने के लिए एक मैंने आपको बहुत ही दुर्लभ यहाँ पे कमेंट सेक्शन में लिंक दिया है। ये जो लिंक है, ये लिंक है विश्वम्भरी स्तुति का। ये आप सुनिए, इसको सुनेंगे तो आपको मन में बहुत ही ज़्यादा शांति का एहसास होगा। आपको सुनना है आंखें बंद करके, आराम से बिल्कुल ध्यान मग्न होकर इसको सुनिए। आज आपको कोई काम नहीं करना है। जब आप एक घंटे के लिए मेडिटेशन के लिए एक घंटा देते हैं तो सिर्फ आपको स्तुति सुननी है, अपने आप को रिलैक्स छोड़ दीजिए, अपने आप को उस माँ, उस शक्ति के हवाले छोड़ दीजिए और बस उनकी अरदास करिए, उनके चरणों में अपने आप को महसूस कीजिए और देखिए आपके जीवन में, क्योंकि माँ अपने बच्चों को कभी भी तकलीफ़ में नहीं देख सकती। आप अपने आप को उनके हवाले कर दीजिए, सिर्फ छोड़ दीजिए अपने आप को और बोलिए कि जो भी आप चाहते हैं या जो भी आपकी विश है वो माँ आपकी पूरी करेंगी। और ये सुनिए आप, आप सुनते ही साथ आपको रिजल्ट आएगा। इतना इफेक्टिव है, आपके मन में जो <clears throat> उथल पुथल है उसको बहुत ही ज़्यादा पीस मिलेगा या आपको शांति मिलेगी। आप एक बार इसको सुनिए, पूरी अच्छी तरह से सुनिए, और अगर आप इसको ब्रह्म मुहूर्त में डेली सुनते हैं तो आपका मन शांत हो जाएगा और आपकी मेडिटेशन है वो बहुत जल्दी लगने लगेगी। ये जो मैं आपको दे रहा हूँ ये बहुत ही दुर्लभ है, लेकिन चीज़ें तो सारी हैं, लेकिन लोगों को पता ही नहीं कि किसको कैसे यूज़ करना है। तो इसको आप ब्रह्म मुहूर्त में सुनिए, मॉर्निंग टाइम में सुनिए, या फिर आप जब निवृत्त होकर आते हैं तब सुन सकते हैं, या फिर अगर आपको टाइम नहीं मिलता तो आप कभी भी सुन सकते हैं। और इसके साथ साथ इसको प्रोनाउंस करने की कोशिश करें, जिससे कि आपकी जो अंदर की वाइब्रेशन है वो और भी ज़्यादा जल्दी जो है पॉजिटिव हो जाएंगी। आप इसको सुनिएगा और पूरा ध्यान से सुनने के बाद आप कोई भी काम करिए, आपको बहुत बड़ी सफलता मिलेगी। लिंक जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो स्तुति का लिंक होगा, उस लिंक पे क्लिक करिए और फिर ये स्तुति जो है वो चलने लगेगी। और आप सुनिए, मैं ये मेरा दावा है कि आपको मन को बहुत शांति मिलेगी और इससे आपके जो जीवन में बाधाएं हों वो दूर होंगी। तो मेरा आशीर्वाद आपके साथ है, आप इसको सुनिए, पूरे ध्यान से सुनिए। याद रखिएगा, मेडिटेशन से आपकी जो कंडीशन है वो और ज़्यादा अच्छी होगी, ख़राब नहीं होगी। हर कीमत पे हो सके तो आप मेडिटेशन करिए, और अगर आप मेडिटेशन अच्छा करने लग जाएंगे तो आपको vashikaran की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने वाइब्रेशन से, अपनी वाइब से ही अपने काम बनवा सकते हैं। और आज के समय में बहुत से लोग ऐसे बनाते हैं। मैंने एक वीडियो बनाई थी पानी से, पानी को चार्ज करके अपनी मेडिटेशन के थ्रू और ज़्यादा अपनी वाइब्रेशन को हाई करना, और वो बहुत से लोगों ने देखी और मुझे कमेंट भी किए थे कि उसके ऊपर और बनाइए। तो मैं अगली वीडियो ज़रूर बनाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि कैसे आप पानी को चार्ज करके अपनी जो वाइब्रेशन है उसको और भी ज़्यादा इफेक्टिव कर सकते हैं, कैसे अपनी विशेष को पूरा कर सकते हैं। और ये सारी चीज़ें जो भी मैं बताता हूँ ये आप लाइव देख सकते हैं, लाइव यूज़ कर सकते हैं चीज़ों को, बिल्कुल प्रैक्टिकल होती है, कोई भी इसमें संदेह या संशय वाली बात नहीं है। मैं जो भी बताता हूँ यहाँ पे ये सारी चीज़ें आजमाई हुई होती हैं और तभी मैं आप सब लोगों के सामने ही चीज़ें लाता हूँ। और क्योंकि अभी हमारा जो ग्रुप है उसमें मेंबर्स का आना बंद हो गया है क्योंकि उसकी लिमिट थी, वो लिमिट भर गई है। तो अभी जितने भी लोग हैं कृपया मुझे ये मैसेज ना करें कि ग्रुप में ऐड कीजिए, क्योंकि ग्रुप की जो लिमिट थी वो भर चुकी है। और जो हमारे पास बुक्स थी जो कि हमने अभी पोस्ट की थी वीडियो, तो वो भी बिक चुके हैं। सिर्फ तीन बुक्स हमारे पास बाकी हैं, बाकी सारी प्रिंट हो चुकी हैं और वो बिक भी चुकी हैं, सिर्फ तीन कॉपी बाकी हैं। तो कृपया हमें बार बार वो मैसेज ना करें कि हमें ग्रुप में ऐड करें। और तीन कॉपीज़ बाकी हैं बुक्स की, अगर वो लेना हो तो वो आप हमें व्हाट्सएप पर कर सकते हैं, व्हाट्सएप। और रही बात वीडियोस की, तो मैं वीडियो आपके लिए बनाता रहूँगा, आप बस मेरे साथ जुड़े रहिएगा। और कोई भी समस्या होती है आपको तो मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिए। अब कमेंट इतने सारे होते हैं कि मैं हर किसी को रिप्लाई नहीं कर सकता। अगर मैं सिर्फ आपके कमेंट को लाइक करता हूँ तो आप समझ लीजिए कि मैंने आपके कमेंट को देख लिया है। और मैंने तो आपको बताया कि हमेशा आप कमेंट करते रहिए, जो अच्छा कमेंट लगेगा मैं उसके ऊपर वीडियो बना दूंगा, या आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं, कोई एडवाइस हो या आप, आप कुछ बताना चाहें, कोई राय हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। और मैं चाहता हूं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, जितना भी हो सकता है इसको फैला दीजिए ताकि दूसरों की भी मदद हो सके। और vashikaran से जुड़ी हुई वीडियो ऐसे ही मैं बनाता रहूँगा आपके लिए, लेकिन मैं चाहता हूँ इतना कि आप मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब कीजिए Durlabh Samgri। ओम नमः शिवाय।